हा देखे, a man starts repaying a loan as first installment रूपीज 500, if he increases the installment by रूपीज 25 एवरी मन्थ, what will he pay in the 30th installment? question हमारा basically यह है कि हम की एक person है वो first installment में 500 रूपीज जमा करता है, फिर अगली और उससे अगली हर installment में वो 25 रूपीज बहाता चला जाता है, तो 30th installment में वो कितना pay करेगा वो हमें निकालना है, तो यह देखिए, first installment में वो 500 रूपीज जमा करता है, यह 500 ते, अगली installment में वो 25 रूपय बढ़ा करेगा तो वो 525 जमा करेगा उसके अगली इंस्टाल्मेंट में वो जमा करेगा तो पक्चीस रूपय और बढ़ा करेगा तो वो 550 रूपय जमा करेगा और हमसे पूछ रहा है तीथी यह देखिए बिस सिकली के री सिरी से है जिसमय की हमारा डिफ्रेंस वी हम्हारी 25 में ऊसर त्रठीज्रेंट इन्स्तालमन्ट में से पूंच रहाये तो सुनो में तुक्ति में कितने पैसे जमागरेगा यह निकालने के लिए em 30 की अगर हम value निकालें तो वो हमारा हो जाएगा A plus 29D हमारा हो जाएगा TN basically यह होता है TN is equal to A plus N minus 1 into D यह हमारा TN होता है हमें T30 निकालना है तो A plus 29D हो जाएगा A हमारा 500 दिया हुआ है plus 29 into D की value है हमारी 25 यहां से यहां से अगर आप calculate करते हैं तो यह 29 29 into 25 अगर आप calculate करेंगे तो यह हमारा होता है 225 होता है 22 हमारा 22 हमारा हासिल लगेगा तो यह हमारा 725 रुपय हो जाएगा और यह यह हमारा 500 है plus यह हमारा 725 रुपय है तो यह हमारा यह हमारा वो जाएगा 1225 रुपय है मतलब 30 इंस्टाल्मेंट में वो पर्सन हमारा 1225 रुपय है